अगली शिक्षक भर्ती जो कि उत्तर प्रदेश में आने जा रही है, उसमें कितने युवा सम्मिलित होंगे और माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इस भर्ती पर क्या प्रभाव पड़ने जा रहा है, इन सभी मुद्दों पर हम लोग डिटेल में बात करने जा रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि उत्तर प्रदेश में 16 से अठारह हज़ार टीजीटी और पीजीटी के शिक्षकों की भर्ती होना प्रस्तावित है और शासन द्वारा सभी तैयारी पूर्ण कर ली गई है। आवेदन के लिए वेबसाइट भी तैयार कर लिया गया है और सभी चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं और इसी माह आवेदन के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन लिए जाना भी प्रस्तावित था। लेकिन माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जो भी हाल ही में माध्यमिक शिक्षकों पर एक फैसला दिया है, जिसके तहत पहले के जो शिक्षक जो कि सिर्फ मैनेजमेंट के सिफारिश के आधार पर बेसिक शिक्षा अधिकारी के द्वारा शासन तक उनकी बात पहुंचाई जाती थी और उनको परमानेंट कर दिया जाता था पहले एडहाक पर रख करके, इसके लिए भारी धांधली देखने को मिलता था और एक शिक्षक अपने पद को पाने के लिए 16 से 20 लाख रुपए तक खर्च कर देते थे। इन्हीं सबको रोकने के लिए परीक्षा का आयोजन किया गया और एडेड जूनियर हाई स्कूल में भी आप देखेंगे कि लिखित परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है। इन्हीं पर फैसला सुनाते हुए माननीय सुप्रीम कोर्ट ने वर्ष 2000 के बाद जितने भी ऐसे शिक्षक जो कि मैनेजमेंट कोटे से भर्ती हुए थे उन सभी पर एक तरीके से रोक लगा दिया है और उनको एक लिखित परीक्षा में सम्मिलित करने के बाद से ही उनको स्थायी रूप से मान्यता देने की बात उत्तर प्रदेश शासन को कही है। इसके अनुसार अब सभी शिक्षकों को जो भी मैनेजमेंट कोटे से आए होंगे सिफारिश के आधार पर उनको एक परीक्षा में सम्मिलित होना होगा और अगर उस परीक्षा में वो पास होते हैं तभी वह परमानेंट माने जाएंगे। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जैसे शिक्षा मित्रों को वेटेज दिया था उसी के अनुरूप इनको भी कुछ वेटेज मिलेगा। स्क्रीन पर आप एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे, 12 लाख से अधिक आवेदन का अनुमान। जैसा कि मैंने बताया कि इसी माह ये आवेदन प्रारंभ होने थे, लेकिन माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद से इसमें थोड़ा सा विलंब हो सकता है, लेकिन अगले महीने तक इस आवेदन को ऑनलाइन कर दिया जाएगा। सभी तैयारियां पूर्ण हो गई थी, सिर्फ माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद से इस पर एक तरीके से विराम लगा हुआ है और पूरे प्रदेश में 15 लाख से ज़्यादा केवल बीएड बेरोजगार बैठे हुए हैं जो कि इस भर्ती का इंतजार कर रहे हैं। कि लिखित परीक्षा की बात की जाए तो मई 2021 में इसके लिए लिखित परीक्षा का आयोजन किया जा सकता है। अगर आपका प्रश्न प्राथमिक शिक्षक भर्ती से है तो अभी उत्तर प्रदेश में कोई भी प्राथमिक शिक्षक भर्ती तब तक नहीं आने जा रही है जब तक कि उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती का मामला पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हो जाता है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।